नाम में क्या रखा है, ऐसा डायलॉग हमने बहुत बार कई फिल्मों में भी सुना होगा, मगर आजकल जो सोशल मीडिया पे आ रहा है उसमें eijaz khan को लेके ये बहुत क्लियरली समझ में आ रहा है कि नाम में तो भाई बहुत कुछ रखा है। तो eijaz khan की बात करते हैं, Bigg Boss 14 के कंटेस्टेंट की बात करते हैं, क्यों है वो परेशान, तो ये बात करते हैं। मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। ओहो, स्वागत तो किया ही नहीं मैंने, तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। तो आज हम बात करेंगे eijaz khan की। तो आपको पता होगा कि एक खबर जो है, अ, चल रही है कि ajaz khan जो गिरफ्तार हुए हैं वो भी Bigg Boss, अ, के कंटेस्टेंट रहे हैं पास्ट में, शायद सीजन 7 या सीजन 6 के, तो वो हुए हैं गिरफ्तार ड्रग्स के मामले में। अब दोनों का नाम ऑलमोस्ट सेम है, खान भी हैं एजाज भी हैं, मगर एक का नाम ए से शुरू होता है, दूसरे का नाम ई से शुरू होता है। तो जो Bigg Boss 14 के eijaz khan हैं, ई से नाम जिनका शुरू होता है, वो बहुत ज़्यादा परेशान है। उनके फैंस उनको दिलासा देते हुए नजर आते हैं, मगर वो बहुत परेशान है। उनका ये कहना है कि मैं बहुत फेडअप हो गया हूँ ये सारे मामले से, क्योंकि लोग मुझे समझ रहे हैं कि मैं गिरफ्तार हो गया हूँ, मैं जो हूँ इस मामले में हूँ। तो ये चीज़ है eijaz khan को जो परेशान कर रही है। तो eijaz khan ट्वीट करके क्या-क्या कहते हैं वो मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह, किस कदर वो परेशान है। तो एक ट्वीट में eijaz khan कहते हैं, was not me, I am so fed up of mix up. जी हाँ, मिक्सअप की बात कर रहे हैं एजाज और एजाज की। तो यहाँ पे एक, अ, जो उनके फैन हैं उनको जवाब देते हैं कि भाई आप सही आदमी हो, डोंट टेक टेंशन, सब कंफ्यूजन ठीक हो जाएगा। यहाँ eijaz khan उनको जवाब देते हैं, मतलब उनका कन्वर्सेशन चल रहा है अपनी क्लैरिटी के लिए कि, अ, but my dad gets hassled that relentless calls from family and friends, क्योंकि फैमिली फ्रेंड्स भी फ़ोन कर रहे हैं और डैड को फ़ोन कर रहे हैं, अब्बा को फ़ोन कर रहे हैं और अब्बा परेशान हो रहे हैं कि क्या है ये, मेरा बेटा तो बिल्कुल इसमें शामिल नहीं है। तो नाम की कंफ्यूजन की वजह से अब्बा को बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं। ये भी परेशानी का विषय है दोस्तों। और इसलिए भी हो सकता है क्योंकि eijaz khan जो Bigg Boss 14 के कंटेस्टेंट हैं वो पॉपुलर हैं, रिसेंट मतलब अभी उनका फेम चल रहा है, तो इसलिए लोगों को ज़्यादा इसमें, अ, ऑथेंटिसिटी दिख रही है कि यही एजाज होंगे, यही एजाज होंगे, क्योंकि पहले वाले ajaz khan को तो लोग भूल चुके थे, अब उनका केस सामने आया है और नाम ये वाला सामने आ रहा है, तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है। और एक और पोस्ट बड़ी इंटरेस्टिंग लगी जो मैंने, अ, पढ़ा तो मुझे हंसी भी आई कि कितना परेशान है बंदा। उन्होंने अपनी एक फोटो डाली है तो और अपनी, अ, ट्वीट पे उन्होंने ट्वीट किया है कि eijaz khan कैपिटल लेटर में लिखा है, मैं आपको दिखाती हूँ कि उसमें उन्होंने क्या लिखा है।
Just in case you is still confused, I can see clearly now that I got my new चश्मा। अगर आपको लगता है कि मैं गिरफ्तार हो गया हूं तो आपको भी अपना चश्मा पहन लेना चाहिए। तो एजाज जी, मैंने तो पहना हुआ है और मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि आप <laughs> आप गिरफ्तार हुए हैं। आप बहुत डिसेंट और बहुत ही प्यारे इंसान हैं और जो भी चल रहा है उसके ऊपर कुछ नहीं कर सकते क्योंकि नाम से मैं थोड़ा कंफ्यूजन है, बट जल्दी ही कंफ्यूजन दूर होता भी नजर आ रहा है जैसे जैसे लोगों को ये न्यूज़ पता चलती आ रही है। तो ये है eijaz khan का कंफ्यूजन के ऊपर अपना comment और उनकी क्लैरिटी और उनकी परेशानी की वजह। तो आप लोग जो कंफ्यूज हैं कि eijaz khan ये वाले हैं जो Bigg Boss 14 में है, तो बिल्कुल ये बात दिमाग से निकाल दीजिए, ये eijaz khan वो eijaz khan नहीं है दोस्तों। तो आप भी जो eijaz khan के फैंस हैं बिल्कुल क्लियर हो जाइए, क्योंकि वो खुद उठ के कह रहे हैं कि मैं वो नहीं हूं और जो हैं उनके साथ केस चल रहा है। तो ये था मेरा कहना इस वीडियो में eijaz khan की परेशानी बताना। तो कैसा लगा आपको जान के? I am sure कि आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। जो कंफ्यूजन में होंगे चश्मा लगा लीजिए <laughs> जैसे eijaz khan ने कहा है, और देखिए क्या होता है, क्या है न्यूज और सच क्या है और झूठ क्या है। तो देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.